हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग यहाँ पे वाइफाई सेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको प्रॉबलम आती है यहाँ पे आपके फोन पर वाइफाई सेयर नहीं होता है और नहीं QR कोड से सेयर होता है तो यहाँ पे आप लोग इस problem को कैसे solve करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तो सबसे पहले तो आप लोग अपना phone को एक बार switch off करके on कर लिजिए या तो फिर अपने phone को एक बार reboot कर लिजिए उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से वाइफाई जो है सेयर करके देख लेनी है अगर हो रहा है तो सही है और अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आप लोग को setting को open करना है अपने phone पर उसके बाद यहां पे आपको इक option आता है connection और sharing का तो आप लोगों को यहां पए क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों यहां पे आपको उपर के ओर slide करनी है और यहां पे आप लोगों को recent Wi-Fi mobile network और Bluetooth का option आता है तो यहाँ पे क्लिक करिये उसके बाद यहाँ पे आपको recent setting पे click करना है तो इससे क्या होगा कि आपके phone पर wifi, mobile data और bluetooth का जो settings है वो यहाँ पे recent हो जाएगा तो यहाँ पे अगर wifi में आप लोगों ने गलती से कोई setting करी रही होगी जिसके वज़ा से आपको यह problem आ रहाता तो वो भी setting आपके phone से recent हो जाएगी तो उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे कोई भी problem जो है यहाँ पे नहीं आएगा तो उसके बाद आप लोग यहाँ पे wifi connect करेंगे तो असानी से आपके phone पर wifi connect हो जाएगा और यहाँ पे सेहर भी करेंगे तो भी असानी से यहाँ पे सेहर हो जाएगा तो इस तहलिके से आप लोग यहाँ पे इस problem को solve कर सकते हैं तो चलिए guys मिलते हैं next video में